तो भाई देखो, कुछ दिन पहले OnePlus 12 की बात करी थी, वो फोन ये रहा। अब उसके अंदर मैंने पूछा था कि भाई comparison चाहिए तो iQOO 12 के साथ बहुत ज्यादा नाम आए, तो यहाँ पर दोनों का डिटेल comparison करेंगे। और वर्थ है कौन सा भाई साहब, ये है, ये मतलब क्या है, OnePlus सच में अच्छा है, जो प्राइसिंग ये ऑफर करता है, जिसके अंदर ये आता है, वहां पर डेफिनेटली देखना चाहिए कि नहीं, या फिर iQOO 12 मस्त प्राइस में आपको ज्यादा अच्छी चीजें देगा या नहीं देगा, वो सारी बातें इस वीडियो में करी जाएगी। iQOO 12 ने इंडिया के अंदर 53,000 में मिलता है, कार्ड डिस्काउंट लगाओगे तो 51,000 तक आराम से ले सकते हो। बट OnePlus 12 की जो प्राइसिंग स्टार्ट होती है ना वो 70,000 रुपीज है, और कार्ड डिस्काउंट पे 2,000 रुपीज आपको ऑफ मिल जाएगा, तो मतलब 68,000 का मिल जाएगा। तो एक बात तो सिंपल होगी, iQOO 12 से महंगा देखने मिलेगा OnePlus 12। और देखो यहाँ पर ट्वेल्व जीबी टू फिफ्टी सिक्स के ना बेस वेरिएंट दोनों में मिल जाएंगे, मतलब स्टार्टिंग वेरिएंट। और इवन रही बात कलर्स को लेकर, तो देखो यहाँ पर जो मेरे पास है ना iQOO का लेजेंड वाला वेरिएंट है। अब इसमें ना एक और वेरिएंट आता है जो थोड़ा सा ना मैटी फिनिश है। मुझे पर्सनली ये वाला वेरिएंट ज्यादा अच्छा लगता है। ग्लास बैक पूरा मस्त टाइप पे देखने मिलता है। और iQOO ने इस बार इसकी जो डिजाइनिंग है ना वो भी थोड़ी सी मस्त कर दी है। कैमरा मॉडल्स भी काफी अच्छे लग रहे हैं, साइड में भी मेटल फ्रेम है और बाकी आयर ब्लास्टर और बाकी सारी चीजें मिल जाती है। बस ये जो टाइप सी है ना 2.0 का पोर्ट आता है। बाकी यहाँ पर जो चीजें है looks and in hand feeling में सब कुछ आपको मस्त देखने मिलता है। इवन सामने से देखोगे तो भी मस्त है। और इवन ये जो डिस्प्ले भी है ना, यहाँ पर एक कर्व नहीं है, यहाँ पर आपको फ्लैट स्क्रीन मिलती है। बट ये फोन है इतना है कि आपको हल्का फील होएगा अगर आप इसे OnePlus 12 से कंपेयर करते हो तो। ये फोन थोड़ा सा हेवियर साइड में जाता है। अब इसका जो डिजाइन लैंग्वेज है, जो लास्ट टाइम हमको OnePlus 11 में भी मिला, OnePlus 11R में भी मिला और इस बार 12R में भी वही सेम डिजाइन यहाँ पर OnePlus फॉलो कर रहा है। बट आपको जानना है कि आपके पास महंगा वाला OnePlus है कि नहीं, तो आपको ये H वाला साइन है ना उसकी वजह से पता चल जाएगा, क्योंकि यहाँ हैजल ब्लेड का कोलैबोरेशन के साथ में OnePlus 11 आता है। सेम एज इट इज है। यहाँ पर इन्होंने मस्त में इसको भी मेटल फ्रेम में रखा हुआ है। ये जो कलर है ये भी काफी अच्छा लग रहा है। यहाँ पर भी आयर ब्लास्टर है, यहाँ पर अलर्ट स्लाइडर मिल जाता है OnePlus का आइकॉनिक। बट यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग बात और है कि ये जो टाइप सी है ना, टाइप सी 3.2 मिलता है, मतलब फास्टर मिल जाती है। और कितना फास्टर है वो आपको आगे दिखाऊंगा। अब यहाँ पर ये जो डिस्प्ले भी है ना, ये आपको कर्व डिस्प्ले मिलती है, जो आपको थोड़ा सा अलग फील करवा के देगा। यहाँ पर पर्सनल चॉइस है आपकी, आपको कर्व डिस्प्ले पसंद है या फिर किसी को फ्लैट पसंद आती है तो वो उसके ऊपर है। तो कर्व और फ्लैट वाली बातचीत वो आप देख सकते हो। बाकी बेजल्स में एक बात है, कर्व तो साइड में से है बट ऊपर से ठीक है, बट नीचे से थोड़े से हल्के बेजल ज्यादा लगते हैं। बट एक बात है, OnePlus हाथ में इन हैंड फीलिंग में अच्छा खासा प्रीमियम लगता है, बट iQOO भी वहां पर इस बार पीछे नहीं है। अच्छी जो इन्होंने डिजाइन लैंग्वेज फॉलो करी है, और ये डिजाइन लैंग्वेज अगर आगे भी रखेगा तो डेफिनेटली प्रीमियम लगने वाला है। बाकी इसका जो दूसरा वेरिएंट आता है ना, उसमें हमको एजी ग्लास मिलता है, जो ना थोड़ा सा मैटी लगता है और इसमें स्क्रैचेस वगैरह भी नहीं, हालांकि इसमें भी नहीं है एकदम, ये भी अच्छा है। बट यहाँ पर आपका कौन सा पर्सनल फेवरेट है, OnePlus 12 या फिर iQOO 12? अपने थॉट्स कमेंट में बता देना। बाकी देखो पावर में इस बार दोनों फोन में कमी नहीं है, दोनों फोन स्नैपड्रैगन एट जेन थ्री के तगड़े प्रोसेसर के साथ में आते हैं। मैं आपको आगे परफॉर्मेंस का टेस्ट भी दिखाऊंगा कहां पर कौन सा ज्यादा रियलिटी में तगड़ा है। बट एक बात है कि ये दोनों फोन है ना ट्वेंटी लैक्स के स्कोर आराम से टच करवा देते हैं। OnePlus कभी कभार थोड़ा सा पीछे नाटक कर देता है, बट दोनों फोन लिटरली एकदम पावरफुल निकल कर आते हैं। रही बात यहाँ पर स्टोरेज हो गई, रैम हो गई, दोनों आपको फास्टर देखने मिलती है, बेसिकली सेम देखने मिलती है। बस एक चीज है कि यहाँ पर iQOO 12 के अंदर 5000 mAh की बैटरी है, बॉक्स में 120 वॉट का चार्जर आएगा। बट वही वन प्लस कैरी करता है हंड्रेड वॉट का चार्जर, बट बड़ी बैटरी फिफ्टी फोर हंड्रेड एमएच के साथ में। और यहाँ पर इवन वायरलेस चार्जिंग और रिवर्स वायरलेस चार्जिंग का भी ऑप्शन है, बट जबकि iQOO में वायरलेस चार्जिंग का ऑप्शन नहीं मिलता है। तो देखो चार्जिंग स्पीड ऐसा है कि यहाँ पर अगर पांच मिनट लगाओगे तो iQOO 12 जाता है कुछ पच्चीस परसेंट पर और OnePlus 12 जाता है ट्वेंटी परसेंट पर। दस मिनट की चार्जिंग पर forty three percent OnePlus 12 पर है और iQOO पर फोर्टी फाइव परसेंट होता है। और जो iQOO पूरा हंड्रेड परसेंट होने में चार्ज में जो टाइम लिया था वो ट्वेंटी एट मिनट का था और OnePlus ने जो चार्जिंग का टाइम लिया था वो कुछ थर्टी थर्टी वन मिनट के आसपास आता है। तो यहाँ पर मतलब ऑलमोस्ट सिमिलर ही कह सकते हैं, बट यहाँ पर डेफिनेटली थोड़ी सी फास्टर चार्जिंग iQOO। देखो ये पीडी चार्जर भी मिलता है। अभी इसकी हेल्प की वजह से ना अगर आप अपना लैपटॉप भी चार्ज करना चाहते हो ना तो वो भी कर पाओगे। अब भाई अभी मेरा फेवरेट पार्ट और इवन आपका भी फेवरेट पार्ट आ चुका है, क्योंकि यहाँ पर परफॉर्मेंस लिटरली टेस्ट किया जाएगा और एक देखेंगे कि ये जो बड़ी बैटरी है क्या सच में ज्यादा अच्छा बैटरी बैकअप देती है और कितना ज्यादा डिफरेंस आएगा वो सारा पता चल जाएगा। तो हम लोगों ने दोनों फोन को देखो हंड्रेड परसेंट चार्ज कर दिया और उसके बाद में सारी एप्लीकेशन सब कुछ रिमूव कर दी है। अभी यहाँ पर सबसे पहला एंड्रॉइड बेंचमार्क रन करा, तो जिसके अंदर iQOO के अंदर डेफिनेटली ट्वेंटी लाख का ऑलमोस्ट स्कोर टच किया, बट OnePlus ने वो उन्नीस लाख के आसपास का स्कोर रखा था। उसके बाद में स्टोरेज का स्पीड टेस्ट निकाला और उसके अंदर OnePlus पर थोड़े से बेटर रीड एंड राइट के स्कोर देखने मिले। पर जब गीक बेंच सिक्स का स्कोर निकाला ना, फोन अभी थोड़ा बहुत हीट हो चुका था और उसकी वजह से OnePlus 12 पर है ना हमको सिंगल स्कोर पे जो थ्रॉटल देख सकते हो, इवन जो स्कोर का डिप देख सकते हो, अच्छा खासा देखने मिला है, जबकि iQOO ने वो स्कोर अच्छे खासे मेंटेन करे। अब यही बात सीपीयू थ्रॉटल पर भी आएगी, क्योंकि वहां पर देखो सीपीयू थ्रॉटल स्कोर ऑलमोस्ट 68-67% का है, बट अगर आप मैक्स जिप स्कोर देखोगे ना iQOO के और इवन एवरेज जिप स्कोर देखोगे वो आपको बहुत ज्यादा देखने मिलेंगे OnePlus 12 के मुकाबले। रीजन यहाँ पर यह है कि इस बार भी हल्का फुल्का मुझे थ्रॉटल होते हुए दिख रहा है, पर ये हैवी परफॉर्मेंस मतलब कंटिन्यूअस टास्क करते करते। फिर उसके बाद मैंने 12 मिनट के लिए यूट्यूब पर 4K HDR का कंटेंट प्ले किया दोनों फोन पे सेम टाइम पे। जैसे ही वो खत्म हुआ फिर 12 मिनट की वीडियो रिकॉर्डिंग कर दी हम लोग ने 4K 60 FPS पर। अब यहाँ पर जो बैटरी है ना OnePlus 12 पर आ गई कुछ 83% पर और वहीं iQOO पर आ गई वही बैटरी कुछ 78% पर। सो बेसिकली यहाँ पर जो ड्रॉप हुआ ना iQOO के अंदर वो कुछ 22% की बैटरी थी और OnePlus में जो बैटरी ड्रॉप हुई वो 17% की थी, यानी कि 5% का डिफरेंस देखने मिला। हालांकि फिर भी आपको ज्यादा बड़ी battery backup of course OnePlus 12 में देखने मिल रही है। 5000 mAh अपनी तरफ से बेस्ट काम कर रहा है iQOO 12 के अंदर भी। अब यहाँ पर एक और चीज है जो मैंने आपको स्टार्ट में बताई थी, ये दोनों फोन के जो टाइप सी पोर्ट है जो OnePlus के अंदर फास्टर आता है टाइप सी 3.2। अब मैंने ना SSD कनेक्ट करी, एक इलेवन जीबी की फाइल थी, SSD से फोन के अंदर पेस्ट करा, यहाँ पर वो बहुत ज्यादा फास्ट हो गई, मतलब वो सिर्फ 30 सेकंड के अंदर ट्रांसफर हो गया। बट जबकि वही iQOO के अंदर टाइम लिया उसने ऑलमोस्ट 15 मिनट का, जो बहुत ज्यादा लेट था। तो यहाँ पर अगर आप डेटा ट्रांसफर ये सब चीजों पे जाओगे तब आपको OnePlus में थोड़े से एक्स्ट्रा पॉइंट देखने मिलने वाले हैं। और ये जो सारी टेस्टिंग भी हुई थी ना अभी वो ऑलमोस्ट वन आवर मतलब दो घंटे की टेस्टिंग पकड़ लो आप लोग। अब देखो भाई गेमर भाई लोगों के लिए यहाँ पर सबसे जरूरी बात है, तो आराम से सुन लेना कौन सा क्या है। दोनों फोन 90 FPS की गेमिंग अनलॉक करते हैं स्मूथ पर। तो मैंने इसके अंदर ट्राई करके देखा है, दोनों फोन के अंदर एक बात है कि जायरोस्कोप अच्छे से चल जाते हैं, और एक डिफरेंस बस ये आता है कि OnePlus में आपको कर्व डिस्प्ले मिलती है, गेमिंग करने में थोड़ा सा कम कंफर्टेबल कहूंगा, बट iQOO के अंदर वो फ्लैट आता है तो वहां पर गेमिंग और ज्यादा कंफर्टेबल हो जाती है, और इवन ये थोड़ा सा लाइटर भी है तो होल्डिंग भी ज्यादा अच्छे से होती है कंपेयर टू OnePlus के मुकाबले। अभी देखो सबसे पहले अगर मैं OnePlus की बात करूँ ना तो 90 FPS इसने बहुत अच्छी तरीके से मेंटेन करे और 90 FPS में इतना कहूंगा इरेंगल पे तो बहुत ज्यादा अच्छा चल रहा है, मतलब 88 के अबव वाली FPS मिल रही है। मतलब आपको जो आईफोन पर 15 प्रो मैक्स आता है, हमको लगता है कि बहुत अच्छी गेमिंग करवाता है, जबकि वो 80 FPS की गेमिंग करवाता है कांस्टेंट, और उसमें भी FPS drop है। तो यहाँ पर OnePlus 12 अगर आप गेमिंग के लिए भी देख रहे हो तो आपको ज्यादा अच्छे रिजल्ट देखने मिल जाएंगे। तो मतलब गेमिंग आराम से कर पाओगे, चाहे इरेंगल चाहे टीडीएम चाहे कुछ भी खेल लो, एक घंटे की गेमिंग करोगे, दो घंटे भी करोगे तो आपको FPS काफी अच्छे लगेंगे। डिपेंड करेगा कभी कभी एनवायरमेंट भी कैसा होगा, उसके ऊपर भी चीजें डिपेंड कर सकती है। अब बात करेंगे iQOO 12 पर। अब देखो सबसे पहले इसकी 90 FPS की बात करेंगे तो दोनों फोन टक्कर में परफॉर्म करते हैं, मतलब ये भी अच्छा परफॉर्म करता है 90 FPS पर, ये भी परफॉर्म अच्छा करता है। बट यहाँ पर मॉन्स्टर मोड मिलता है जिस पर और ज्यादा अच्छी स्टेबिलिटी मिलती है। और एक घंटे की गेमिंग में ना मुझे एक ऐसा लगा था, एक्चुअली मैंने इसको दो दो घंटे का ऐसा टेस्ट करके देखा था, OnePlus 12 से ज्यादा बेटर मतलब हिटिंग को खासकर लेके वो iQOO 12 में था, थोड़ी सी हीटिंग अच्छी तरीके से कंट्रोल करता है। और वैसे हम लोग ने दोनों फोन पे जब एक एक घंटे की गेमिंग करी थी ना, जो टेम्परेचर भी है ना वो दोनों चार डिग्री के आसपास गेन करते हैं, ज्यादा से ज्यादा थर्टी सिक्स थर्टी सेवन डिग्री। और जो रही बात बैटरी को लेकर, एक घंटे की गेमिंग अगर आप करोगे OnePlus 12 पर और 90 FPS में, तो वहां पर ये 21% की बैटरी ड्रॉप करता है, और iQOO 12 है जहां पर वो 16% की बैटरी ड्रॉप करता है अगर आप एक घंटे की गेमिंग करते हो। सो यहाँ पर डेफिनेटली वो पार्ट ज्यादा अच्छा देखने मिला, इवन हीटिंग भी ज्यादा अच्छी तरीके से कंट्रोल है, इसके अंदर थोड़ी सी हीटिंग हो रही थी जिसकी वजह से बैटरी ड्रॉप ज्यादा देखने मिल रहा था। यहाँ पर एक और बेनिफिट सुन लो iQOO 12 का, क्योंकि इसके अंदर एक और चिप आती है सुपर कंप्यूटिंग चिप, अब जिसकी हेल्प की वजह से ना आप क्या कर सकते हो, फ्रेम इंटरपोलेशन मोड ऑन कर सकते हो, और जो आपको है ना फिर 77 72 के ऐसे कुछ कांस्टेंट FPS मिल जाएंगे, हिलेंगे नहीं, वो कांस्टेंट रहेंगे। बट आपको जब रियल लाइफ एक्सपीरियंस आएगा ना, वहां पर अगर आप FPS पे भी देखोगे ना तो आपको 144 हर्ट्ज तक की गेमिंग करने का एक्सपीरियंस मिल जाएगा BGMI। अब यहाँ पर क्या होता है कि 70 FPS gaming करने पर बीच बीच में ना एक और नए फ्रेम एड ऑन करते रहता है, तो जिसकी वजह से ना एक मोशन ब्लर हो गया या फिर एक स्मूथनेस होगी वो ज्यादा फील होगी आपको iQOO 12 के अंदर। तो डेफिनेटली अगर आप गेमिंग में प्रायोरिटी रखते हो तो मेरे हिसाब से iQOO 12 वो ज्यादा नंबर लेके जाएगा, इवन परफॉर्मेंस में भी और प्राइसिंग को रखते हुए ध्यान में भी, क्योंकि ये 53,000 की प्राइसिंग है, ऑफर की बात नहीं कर रहा हूं, तो उसके अंदर कम में इतनी अच्छी परफॉर्मेंस आपको iQOO 12 में ही डेफिनेटली देखने मिलेगी। और ये दोनों फोन 5G आते हैं, अच्छे खासे नंबर बैंड्स अवेलेबल रहते हैं, लेकिन OnePlus में दो बैंड ज्यादा आ जाते हैं, और वाईफाई, ब्लूटूथ, NFC दोनों के अंदर ऑलमोस्ट सेम है। और देखो इन डिस्प्ले की फिंगरप्रिंट स्कैनर की बात रही तो दोनों के अंदर अवेलेबल है और दोनों ही अच्छे तरीके से काम करते हैं। अगर OnePlus पे देखोगे तो वो अपर साइड मिलता है फिंगरप्रिंट स्कैनर, एकदम सही पोजीशन पर है, बट वहीं iQOO पे देखोगे तो वो आपको थोड़ा सा लोअर साइड मिल जाता है। हालांकि ये भी रीच वगैरह अच्छे से हो जाता है, बट ये एक एडिशनल चीज यहाँ पर है। बाकी यहाँ पर आईपी रेटिंग को लेकर तो भाई दोनों ऑलमोस्ट मतलब कैसा है कि OnePlus IP65 है और iQOO IP64 की रेटिंग के साथ में आता है। देखो दोनों फोन की डिस्प्ले स्क्रीन साइज ऑलमोस्ट मस्त तरीके से आते हैं, लेकिन OnePlus पर आपको ना 4500 की निट्स मिल जाती है और वहीं iQOO पर वो है कुछ थ्री थाउज़ेंड निट्स के साथ में। बट इतना है, दोनों फोन का आउटडोर में लेके जाओ, दोनों फोन अच्छी तरीके से विजिबल रहती है, कोई ऐसा मेजर पॉइंट नहीं है कि भाई कोई तकलीफ आएगी, दोनों फोन अच्छी तरीके से विजिबल रहते हैं। और वन प्लस पर है ना विक्टस टू की प्रोटेक्शन मिलती है फ्रंट पे, और iQOO पर कुछ स्कॉट सेंसेशन अपग्रेडेड मिलता है। और ये दोनों फोन है ना एलटीपीओ डिस्प्ले के साथ में आते हैं, मतलब वन हर्ट्ज से वन ट्वेंटी हर्ट्ज पे, वन हर्ट्ज से वन ट्वेंटी फोर हर्ट्ज पर शिफ्ट करना आराम से कर सकते हैं। और यह वन फोर्टी फोर हर्ट्ज हमको मिलता है iQOO के अंदर। तो देखो दोनों फोन पर वन हर्ट्ज से वन ट्वेंटी हर्ट्ज में शिफ्ट कर सकता है। अभी यहाँ पर वन हर्ट्ज वन हर्ट्ज पर है। अभी जैसे कुछ करेंगे ना हम लोग, इंस्टेंटली वन ट्वेंटी हर्ट्ज पे पीक हो जाता है। और इवन यहाँ पर भी देखो वन ट्वेंटी हर्ट्ज पर पीक हो रहा है। अब जैसे कि इंस्टा पे गए, तो यूट्यूब पे चला गया मैं, तो वहां पर वन ट्वेंटी हर्ट्ज है। उसके बाद अगर Twitter पर आ गया, अभी ये नाइनटी हर्ट्ज पर चल रहा है यहाँ पर। और मैंने ना जो डिस्प्ले सेटिंग है ना वो ऑटो सिलेक्ट करके रखा हुआ है। और जैसे यहाँ पर मैं यूट्यूब पर आता हूँ तो देखो यहाँ पर भी यूट्यूब पर आ गए, तो अभी ये नाइनटी हर्ट्ज पर चल रहा है क्योंकि ये भी मैंने ऑटो रखा है। और अगर मुझे कांस्टेंट वन ट्वेंटी हर्ट्ज चलाना है तो डिस्प्ले को रिफ्रेश रेट को मुझे कांस्टेंट वन ट्वेंटी हर्ट्ज करना पड़ेगा कुछ ऐसे। और जब भी मुझे वन फोर्टी फोर हर्ट्ज कब चलेगा, जब मैं इसे हाई पे रखूंगा और नाउ अभी मैं चलाऊंगा तो ये वन ट्वेंटी हर्ट्ज पे चलेगा। जो वन फोर्टी फोर हर्ट्ज है ना वो ओनली गेमिंग में आपको डिस्प्ले करेगा। अब जैसे कि यहाँ पर मैं क्रोम पे भी जाता हूँ ना तो भी यहाँ पर ये वन ट्वेंटी हर्ट्ज पे ही रहता है। और जो पहले यूट्यूब नाइनटी पे चल रहा था ना, वो देखो कांस्टेंट वन ट्वेंटी हर्ट्ज पर शिफ्ट हो जाता है। और वहीं अगर आप इसमें वन प्लस पे देखोगे, इसको मैंने हाई पे कर दिया है, तो यहाँ पर ये अभी सारी एप्लीकेशन पे जहां पर नाइनटी दिखा रहा था ना, अभी यहाँ पर भी वन ट्वेंटी हर्ट्ज पे आ जाएगा और वन हर्ट्ज पे शिफ्ट करता रहेगा। ये वन प्लस पे पूरा फुल वॉल्यूम बाहुबली, ठीक है, और यही iQOO पे फुल वॉल्यूम।
आसूर्य चंद्र ताराम।
<laughs> तो भाई पहले मुझे लग रहा था कि वन प्लस है, बट थोड़ा सा और सुनने का समझ में लगा कि हाँ यही ज्यादा अच्छा लग रहा है। बट इतना है कि वन प्लस में थोड़ा सा बेस फील होता है जब हाथों में रहता है तो, बट लाउडर iQOO देखने मिलता है। बाकी यूट्यूब पर 4K HDR content play करना हो गया, नेटफ्लिक्स पर एचडीआर का कंटेंट प्ले करना हो गया, सब कुछ अच्छी तरीके से हो जाता है। तो देखो भाई डिस्प्ले एंटरटेनमेंट वाली बातचीत पर दोनों ही फोन अच्छी तरीके से निकाल लेते हैं, काम अपना अच्छी तरीके से हो जाएगा और डेफिनेटली होगा, इतना पे कर रहे हो तो ये सारी चीजें आपको अच्छी तरीके से मिलेगी। अब ये दोनों फोन है ना out of the box Android fourteen के साथ में मिलता है, बट वन प्लस इंडिया के अंदर ऑक्सीजन ओएस के साथ में आएगा और मेरे पास है ना कलर ओएस वाला वेरिएंट है जो चाइना में लॉन्च हुआ है। और इंडिया में जब ये लॉन्च होगा तो एक कुछ तीन साल का या चार साल का एंड्रॉइड अपडेट मतलब दे देंगे मेरे हिसाब से, इतना तो पक्का है, क्योंकि लास्ट ईयर वन प्लस इलेवन में भी दिया था, तो तीन साल तो पक्का ही है, बट मे बी एक साल और बढ़ सकता है। और इवन दोनों फोन की हैप्टिक्स अच्छी आती है, वन प्लस में ओ हैप्टिक्स है और यहाँ पर एक्स लाइनर मोटर मिलती है। अब जिसकी वजह से इतना है कि मुझे तो दोनों फोन की हैप्टिक्स ज्यादा अच्छी लग रही थी, बट एक फिर भी थोड़ा सा प्लस पॉइंट रहेगा ना हैप्टिक्स में, वो वन प्लस के पास जाएगा, थोड़ा सा ज्यादा ऐसा अच्छा लगता है कभी कभी। और iQOO पर भी आपको एंड्रॉइड मॉडल मिलता है, लेकिन ये आपको मिलेगा फन टच ओएस फोर्टीन के साथ में, और इस फोन पर भी तीन साल का ओएस और चार साल के सिक्योरिटी पैचेस मिल जाते हैं। तो ओएस एक्सपीरियंस में तो लाइक ऐसा है कि दोनों ही अच्छी तरीके से परफॉर्म करते हैं। ये भी ऑक्सीजन ओएस कम, कलर ओएस ज्यादा ही लगता है। तो यहाँ पर इतना है कि थोड़े से ब्लोटवेयर एप्लीकेशन कम आती है, इसके अंदर भी ऐसा कुछ ज्यादा मेजर ऐसे ब्लोटवेयर आते भी नहीं है, और जो आते हैं तो आप उनको अनइंस्टॉल भी कर सकते हो। और हाँ, एक बात है कि ये फोन है ना, मतलब मैं अपने ओपिनियन से बना रहा हूँ, यहाँ पर ये फोन मैंने खुद खरीद के लेकर आया और जो भी ओपिनियन है मैं अपना शेयर कर रहा हूँ आप लोग के साथ। और बाकी अगर आपको लगता है कि OnePlus 12 या फिर iQOO 12 का comparison किसी और दो फोन के साथ होना चाहिए तो वो फोन के नाम भी आप कमेंट में लिख सकते हो, मैं फिर वो भी वीडियो आप लोग के सामने शेयर कर दूंगा। अब देखो कैमरा सेटअप के हिसाब से देखोगे तो नंबर्स के हिसाब से दोनों ही फोन अच्छा परफॉर्म करते हैं। अब दोनों पे ही आपको टेलीफोटो लेंस भी मिलता है जो 64 एमपी का है पेरिस्कोप लेंस के साथ में, जिस पर 3x का, का ऑप्टिकल जूम दोनों ही फोन पर आप कर पाओगे। और इवन जो सेल्फी नंबर है वो आपको OnePlus में थोड़ा ज्यादा देखने मिलेगा। अगर कैमरा सैंपल में देखोगे ना iQOO और OnePlus में comparison में, तो एक चीज है कि इसमें ना iQOO में आपको ब्लू टोन देखने मिलता है और OnePlus में आपको वार्म टोन की पिक देखने मिल जाती है। iQOO के अंदर जो फोटोज है ना, चाहे वो मेन हो गया, अल्ट्रा वाइड में हो गया, मोस्ट ऑफ जो ना कलर पॉप होके आते हैं। बेसिकली आप उसे ना सोशल मीडिया रेडी फोटो कह सकते हो कि डायरेक्ट आप बस सीधा अपलोड करो और ज्यादा तामझाम कुछ करना नहीं है। और OnePlus में आपको थोड़ा बहुत एडिट करके फिर मे बी अपलोड करना पड़ सकता है। iQOO में ना जब हम लोग पोर्ट्रेट में 3x की पोर्ट्रेट खींचते हैं ना, तो वहां पर इतना है कि बहुत ज्यादा अच्छी डिटेल देखने मिलती है और बहुत अच्छा पोर्ट्रेट डिटेल देखने मिलता है। और एक चीज बस मुझे ना नोटिस क्या हुई है iQOO के कैमरा में कि यहाँ पर है ना बस ये कभी कभी ना रेड टोन पे कभी कभी फेस को कर देता है, इवन कभी कभी फेस पॉप करने के लिए थोड़ी सी ब्राइटनेस भी इनहेंस करता है। और जब अगर हम लोग ओवरऑल अगर जूम की फोटोज की बात करेंगे, चाहे वो 1x से आगे तक का हो गया, जितने भी सिनेरियो में ना iQOO के ना मोस्ट ऑफ ज्यादा पॉइंट्स देखने मिलेंगे OnePlus में। और जब HDR की फोटो करते हैं ना तो वहां पर भी मुझे ना ज्यादा अच्छा कंट्रोल देखने मिला iQOO के अंदर, क्योंकि OnePlus ने उसी HDR को पूरा ब्लैकआउट कर दिया था और मैंने ब्लैक टी शर्ट भी पहन के ट्राई करने का देखा था। एक ऑर्किड की फोटो ट्राई करी थी, वहां पर भी अगर आप ध्यान से देखोगे ना तो वहां पर भी पूरा हार्श सनलाइट था, बट iQOO ने कलर मैनेजमेंट और ब्राइटनेस एक्सपोजर वगैरह मैनेज करके एक अच्छी तरीके से पॉप करके मुझे वो फ्लावर की फोटो दी। और इवन जब बात करोगे डिटेल्स में भी वहां पर भी ज्यादा अच्छा देखने मिला। और जब जूम की भी बात आती है तो वहां पर भी iQOO में ही बेटर रिजल्ट देखने मिल रहे थे। और जो मोस्ट ऑफ सिनेरियो में ना iQOO पे जो ब्राइटनेस एक्सपोजर की बात आती है, लाइट की बात आती है ना, तो वो चाहे सेल्फी हो गया, लो लाइट हो गया, अल्ट्रा वाइड हो गया, तीनों के अंदर वो डिटेलिंग थोड़ी सी ज्यादा देखने मिलता है। शेडो वाले पार्ट को भी ज्यादा अच्छी तरीके से कवर कर लेता है। और जो OnePlus है ना आपको थोड़े से कलर टोन ऑप्शन में अच्छी तरीके से निकाल लेता है, मतलब बैलेंस कलर निकालता है, ज्यादा टोन वाले नहीं निकालता। अगर आपको उसमें OnePlus में ऑप्शन भी मिलता है वो अभी आप जाके चेकआउट कर सकते हो। और जब सेल्फी की बात आती है तो वहां पर भी ना एक चीज है कि iQOO में आपको थोड़ी सी क्रॉप सेल्फी मिलती है और चाहे वो पोर्ट्रेट में भी हो गई, लेकिन वही OnePlus देखोगे ना तो वहां पर आपको वाइडर सेल्फी देखने मिलती है, मतलब वाइडर कैमरा आपको फ्रंट में देखने मिलता है ज्यादा। और लेकिन जब बात करोगे सेल्फी डिटेल्स को लेकर, दोनों ही अच्छे देखने मिल रहे हैं, पर है ना सम टाइम हमको थोड़ी सी ज्यादा बेटर डिटेल, चाहे वो लो लाइट में हो गई, चाहे वो HDR वाली बातचीत हो गई, चाहे वो प्रॉपर एक तरीके से पोर्ट्रेट वाली फोटोज हो गई, वो iQOO में थोड़े से बेटर नंबर लेके जाता है। OnePlus भी अच्छा है बट थोड़े से बेटर जो नंबर लेके जाता है वो iQOO के पास थे। और OnePlus के अंदर अल्ट्रा वाइड आता है ना, वो मुझे थोड़ा सा ज्यादा वाइडर लगा iQOO के मुकाबले। बट iQOO की जो वाइडर फोटोज आती है ना, वहां पर है ना जो डिटेलिंग है, मतलब जो अल्ट्रा वाइड लेंस है ना, वहां पर वो ज्यादा अच्छी डिटेल और ज्यादा अच्छे कलर निकाल के देता है। जो मोस्ट ऑफ फोटोज में सिनारियो में पार्ट है ना, वो iQOO पर जाते हैं। बस एक चीज जो मैंने बताई, जो फेस पे रेड पॉप करके आता है ना, वो थोड़ा सा बस मुझे लगा। बाकी ऑलमोस्ट हर एक सिनारियो में iQOO के कैमरा के नंबर ज्यादा पॉजिटिव देखने मिले और अपने प्राइस के हिसाब से लिटरली बहुत ज्यादा अच्छी तरीके से काम कर रहा है।
अभी देखो ये दोनों फोन की फ्रंट फेसिंग वीडियो रिकॉर्डिंग है। OnePlus four K thirty F S करता है और ten eighty p thirty F S करता है, सिक्सटी नहीं करता, पता नहीं क्यों। और यहीं पर ये iQOO है जो ten eighty p thirty F S पे वीडियो रिकॉर्ड कर सकता है। अभी यहाँ पर एक चीज़ तो डेफिनेटली श्योर है कि OnePlus पर आपको थोड़ा सा ज़्यादा वाइडर एरिया मिलता है वीडियो रिकॉर्डिंग में, फ्रंट फेसिंग में, और iQOO में वो थोड़ा ज़्यादा क्रॉप्ड होकर देखने मिलता है।
अभी एक सबसे अच्छी बात बताऊंगा वीडियो रिकॉर्डिंग के अंदर। अभी देखो ये वीडियो रिकॉर्डिंग मोड ऑन है, अभी मैं यहाँ पर रिकॉर्डिंग चालू कर देता हूँ और फोर के सिक्सटी दोनों में कर रहा हूँ। और OnePlus पे जब आप वीडियो रिकॉर्डिंग करोगे तो आपको ऐसा ना स्लाइडर मिलता है, जो भाई मुझे पर्सनली बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। बट वहीं आप iQOO पर जाओगे वन एक्स से टू एक्स तक जूम कर सकते हो, फिर थ्री एक्स पे भी जूम कर सकते हो, फिर डायरेक्ट वन एक्स पे कर सकते हो। बट अगर मैं इसी को ही ना फोर के थर्टी कर दूं तो यहाँ पर ये अल्ट्रा वाइड पे भी शिफ्ट कर सकता है, मतलब फोर के थर्टी पे ultra wide, one X, two K, three X, मतलब ऑन गो रिकॉर्डिंग में आप सीधे कर पाओगे। बट वहीं अगर आप OnePlus पे करने जाओगे ना, तो चाहे आप कम कर लो, टेन एटी पी सिक्सटी ही कर लो, तो भी आपको ऐसा ऑप्शन नहीं मिलता। तो इस सॉफ्टवेयर का ये वाला जो पार्ट है ना, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। ये धीरे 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 स्लाइड होता है, फिर बाद में पहुंचता भी नहीं है। और रही बात जूम को लेकर, तो OnePlus आप जूम कर सकते हो मस्त में वन ट्वेंटी एक्स तक जूम कर पाओगे, और iQOO पे भी जूम की जब बात रही ना, तो वो भी यहाँ पर आप हंड्रेड एक्स तक कर पाओगे। देखो भले दोनों है ना अच्छी सेम वीडियो क्वालिटी देते होंगे, मुझे कुछ पता नहीं, उस मैंने चलो जज भी नहीं कर रहा हूँ, बट डेफिनेटली अगर ये जो वन एक्स टू एक्स वाला जो पार्ट मिल रहा है उसकी वजह से एक्स्ट्रा पॉइंट मैं iQOO को ही दूंगा, ना कि यहाँ दूंगा। दे दे तो ज्यादा अच्छा रहता। तो देखो भाई यहाँ पर ये पूरा टेस्ट कंप्लीट होके एक बात तो समझ रही है कि कम प्राइस में आपको जो चीजें मिल रही है iQOO 12 में, वो लिटरली प्रॉमिसिंग लगती है। कैमराज हो गए, परफॉर्मेंस हो गई, overall in hand feeling light weight हो गई, वो डेफिनेटली आती है। OnePlus पर आप देखोगे तो ऑफकोर्स यहाँ पर आपको सिक्सटी फाइव सेवेंटी जो भी प्राइसिंग आएगा। तो आप बताओ OnePlus भाई साहब तगड़े आपको लगे या फिर आपको iQOO 12 भाई साहब तगड़े लगे? जो भी ओपिनियन जिस चीज में भी रहेगा कमेंट करके अंदर बता देना, ताकि कोई और भी देखे तो उसको थोड़ा सा आइडिया लग जाए कि हाँ भाई साहब यहाँ पर ये फोन ऐसा था वैसा था, ठीक है। और इनकेस आप इनमें से कोई भी एक फोन यूज कर रहे हो तो अपने ओपिनियन भी कमेंट के अंदर शेयर कर देना। वीडियो अच्छे लगे लाइक कर देना, टारगेट कंप्लीट कर देना। बाकी और कोई वीडियो की रिक्वायरमेंट है कमेंट करके बता देना, comparison रेडी हो जाएगा। गेमिंग वीडियो देखनी होगी दोनों की तो Gaming Pathshala पर अवेलेबल है। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए टेक केयर, टाटा बाय।